हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ASHNAG स्टडी पॉइंट में। आज हम शुरू करेंगे अपनी सेकंड क्लास, जिसमें हम पढ़ाएंगे वर्ण और लेखन व्यवस्था, वर्णों की लेखन व्यवस्था। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि हिंदी व्याकरण को समझने के लिए हमें चार चरणों को जानना जरूरी है, जिसमें कि पहला चरण है आपका वर्ण वर्ण व्यवस्था, दूसरा है शब्द व्यवस्था, तीसरा है आपका पद व्यवस्था और चौथा है आपका वाक्य व्यवस्था। तो जो वर्ण व्यवस्था है उसमें आज हम पहला अपना अध्याय पूरा करेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे वर्ण तथा वर्णों की लेखन व्यवस्था को। अब वर्ण क्या होते हैं? वर्ण जो है भाषिक ध्वनियों के लिखित रूप होते हैं। ये लघुत्तम इकाई होती है और प्रथम इकाई होती है। प्रथम इन्हें अक्षर भी कहा जाता है और इन्हीं वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहा जाता है वर्णमाला। जब हम वर्ण के भेद के बारे में बात करते हैं तो दो प्रकार का होता है, स्वर और व्यंजन। स्वर और व्यंजन को हम लोग अच्छे से जानते हैं, समझते हैं, लेकिन इन, इनकी जो परिभाषा है उसको देखते हैं। जिन वर्णों के उच्चारण में फेफड़ों की वायु बिना रुके अबाध गति से मुख से निकल जाए उन्हें स्वर कहते हैं। यह ग्यारह प्रकार की होती है, ठीक है, ग्यारह प्रकार के स्वर हमारे होते हैं। जब हम व्यंजन की बात करते हैं तो जिन वर्णों के उच्चारण में फेफड़ों से उठी वायु बीच में पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से रुक कर आती है, रुक कर निकलती है, तो उन्हें व्यंजन कहते हैं। परिभाषाओं को जानना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि व्याकरण के महत्व को समझने के लिए परिभाषाओं को जानना बहुत ज़रूरी है। और एक और ज़रूरी कारण ये है कि कभी-कभी परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि इनकी परिभाषा कौन सी है। जैसे कि वर्ण वर्णमाला की जो परिभाषा थी वो जूनियर असिस्टेंट 2019 जो 30 जून को एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूछी गई थी। इसी तरह डेफिनेशंस को भी आप थोड़ा सा दिमाग में रखिए। जब हम स्वरों के भेद के बारे में बात करते हैं तो स्वर भी जो है मूलतः दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। एक और स्वर है जो अब प्रचलन में नहीं है, जिसको कहते हैं प्लुत स्वर। पहले हम ह्रस्व स्वर की बात करते हैं। ह्रस्व स्वर वो होते हैं जिनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, कम से कम समय लगता है, जैसे ए, ई, उ, री। और दीर्घ स्वर वो होते हैं जिनमें दुगना समय लगता है हर स्वर से। यह जो है दीर्घ स्वर जो है वो सात प्रकार के होते हैं और हर स्वर जो है वो चार प्रकार के होते हैं। जो दीर्घ स्वर हैं उनमें जो सात प्रकार हैं वो इस प्रकार हैं: आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ। और जब हम प्लुत स्वर की बात करते हैं तो ये दीर्घ स्वरूप का ही रूप होता है, लेकिन इसमें किसी स्वर का काफ़ी समय, ज़्यादा समय तक हम उसका उच्चारण करते हैं। जैसे आपने ओम का सुना होगा, ओम, तो उसमें जो ओ की जो जो ध्वनि है उसको हम काफ़ी देर तक बोलते हैं। तो उसको दिखाने के लिए हम ओम के ओ के बाद इस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, और बाद में मैं हो गया। इससे ही मालूम चलता है कि ओ की ध्वनि जो है काफ़ी देर तक है। इस तरह के प्रचलन का अब जो है कोई दौर नहीं है, अब ये व्यवस्था में नहीं है। फिर भी हमें पता होना चाहिए कि प्लुत स्वर कौन से होते हैं।
जब हम व्यंजन की बात करते हैं तो उसमें तीन प्रकार के व्यंजन होते हैं। पहला है स्पर्श, जो कैसे लेके मैं तक होता है। दूसरा होता है अन्तस्थ, ये र, ये र, ल, व। और तीसरा होता है ऊष्म, स स स है। ये मूलतः तीन प्रकार के व्यंजन होते हैं। जब व्यंजनों के उच्चारण करते समय बाहर आने वाली वायु के हिसाब से देखा जाता है, के आधार पर देखा जाता है, तो जो व्यंजन है वो दो प्रकार के होते हैं, अल्पप्राण और महाप्राण। आइए हम देखते हैं अब हिंदी वर्णमाला को। हिंदी वर्णमाला में जब हम पहुंचेंगे तो देखेंगे कि जो स्वर है हमारे वो ग्यारह हैं। ए, आ, ई ई, उ उ, री, ए, आई, ओ, औ। अनुस्वार जो होता है वो ए के और बिंदी होता है और विसर्ग होता है ए के बाद दो। ठीक है, जो व्यंजन होते हैं वो होते हैं हमारे क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, न। इस तरह से हमारे जो ये पांच वर्ग हैं जिन्हें हम कचट तप कहते थे हैं। और जो हमारे अन्तस्थ होते हैं वो होते हैं चार, य, र, ल, व। उसमें जो होते हैं वो स स स है। आगत आगत व्यंजनों में भी जो व्यंजन है वो मूलतः हमारे जो जो सिंबल्स हैं, जो प्रतीक हैं, वो तो पुराने ही हैं, लेकिन उनको कुछ ध्वनियों के साथ कुछ बदलाव कर दिया जाता है। तो ये जो हमारे जो छः हैं ये हमारे आगत व्यंजन हैं। संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, जिसे छ, त्रय, ग और रे। ठीक है, देवनागरी लिपि में जो हमारे मानक अंक हैं उनको इस प्रकार लिखते हैं जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ठीक है, इस तरह से इसके बाद हम कुछ अतिरिक्त वर्णों की बात कर ले करते हैं, जिनमें कि पहला आता है अनुस्वार, जिन्हें हम परंपरागत अतिरिक्त वर्ण के तहत रखते हैं। पहला अनुस्वार है जिसे आप जानते हैं, फिर अनुनासिक है जिसमें चंद्रबिंदु, विसर्ग और हल। हल जो है वो कोई स्वतंत्र वर्ण नहीं है, केवल व्यंजन को स्वर रहित दिखाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद है नवविकसित, इसमें वही आते हैं जो आगत व्यंजन है, जिनके बारे में ऊपर बात करें, जो कि किसी और विदेशी भाषा से आ जाते हैं, जिनकी ध्वनियों को हम अपनी भाषा में शामिल कर लेते हैं। जैसे डॉक्टर हुआ, जो ओ की मात्रा है, ओ जिसे बोलते हैं, वो हमारा आगत व्यंजन है। ठीक है, इस तरह से हम इन्हें हिंदी भाषा में इस्तेमाल करते हैं। इनके नीचे हम बिंदी लगा कर इसका इस्तेमाल करते हैं, या एक जो आ है वो है क ख ग घ ज फ में हम नीचे बिंदी लगा कर रखते हैं, क्योंकि कुछ अरबी भाषा अरबी भाषा भी आए हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि ताकना जो है, अगर हम उसमें बिंदी लगाने तो हो जाए हो जाता है कि नीचे दीवार की आल, और वैसे लिखें तो होता है ताकना। ठीक है, ताक झाँक करना। सजा में अगर नीचे लगाने तो वो दंड हो जाता है, जय के नीचे अगर बिंदी लगाते हैं, और सजा वैसे लिखते हैं तो सजाना हो जाता है। इसी तरह कुछ एग्जाम्पल हैं जिन्हें आप देख रहे हैं। जो अनुनासिक होता है, इसमें चंद्रबिंदु की बात कर रहे हैं, यह अनुनासिक स्वरों का गुण होता है। स्वरों का स्वरों का उच्चारण करते समय वायु को केवल मुख से ही बाहर निकाला जाता है। जब वायु को मुख के साथ साथ नाक से भी निकाला जाता है तो वहाँ पर जो है अनुनासिक ध्वनि होती है, उन अनुनासिक स्वर कहते हैं। अब इसमें आपने देखा होगा कि हम चंद्रबिंदु लगाते हैं, जैसे चोंच में कौन इन कुछ में हम लगाते हैं, कुछ में नहीं लगाते, उसके लिए दो नियम है। जिन स्वरों और अथवा उनकी मात्रा को कोई भी हिस्सा शिरोरेखा से ऊपर नहीं निकलता, उनमें अनुनासिक में हम चंद्रबिंदु लगाते हैं, जैसे सांस है, चाँद है, गाँव है, कुआँ है, उंगली है, पूंछ है आदि। और जिनमें मात्रा ऊपर निकली होती है उनमें केवल हम बिंदी लगाते हैं, जैसे चोंच है, को कुंपल है, मैं हूँ, मैं, केंचुआ, गोंद, सौंफ आदि है। जब विसर्ग की बात करते हैं तो विसर्ग जो है है की आवाज़ निकालता है और किसी शब्द के बाद लगाने के बाद उसमें है का उच्चारण होता है। जैसे मन मन में अगर हम बिंदी लगा तो मन हो जाता है, अतः हो जाता है। विसर्ग का प्रयोग केवल उन्हीं संस्कृत शब्दों में होता है जो हिंदी में उसी प्रकार से लिए गए हैं जिस प्रकार वो संस्कृत में थे, जैसे प्राय, संभवतः। कुछ शब्द जो है श्रुति मूलक होते हैं, जैसे ये और वह हैं। इन शब्दों में क्या होता है कि ये शब्द में केवल उच्चारण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, वहाँ पर इनकी उपस्थिति नहीं होती। जैसे गए में हम बोलते हैं तो गए ये ए बोला जाता है, लेकिन वो अगर लिखा जाएगा तो गए और स्वर में ए लिखा जाएगा तो गए। नई में अगर न और बड़ी की मात्रा होती है लेकिन बोला जाता है नई। इस तरह हुआ में तो स्वर वाले मान्य शब्द होते हैं। कुछ शब्दों में यह को ही मूल ध्वनि मान लिया जाता है, जैसे कि स्थायी में, अव्ययीभाव में, यहाँ पर स्पष्टता के लिए ज़रूरी है। अब जब हम हाइफन जो होता है केवल स्पष्टता दिखाने के लिए कि ये अलग चीज़ है। इसमें कुछ आगत ध्वनियों के बारे में हम पढ़ ही चुके हैं पहले, और जो दो दो रूप होते हैं उन कुछ मान्य होते हैं शब्द में हिंदी में। और हल चिन्ह जो होता है संस्कृत के शब्दों को वैसे ही लिखा जाना जैसे आए हैं, परंतु अब इसका चलन है नहीं। तो इस प्रकार हम समझते हैं। जब वाक्य स्तर की बात करते हैं तो वाक्य में क्या होता है कि कभी-कभी हमें जो है विभक्ति चिन्हों से उनके समझाना पड़ता है। जैसे ने से सुना होगा तो जब संज्ञा सबके साथ कोई विभक्ति चिन्ह इस्तेमाल करते हैं तो उन दोनों की, उन दोनों को अलग-अलग लिखा जाता है, एक साथ नहीं लिखा जाता। और जब विभक्ति चिन्ह को हम सर्वनाम के साथ इस्तेमाल करते हैं तो उनके जो मिल के जोड़ के लिखा जाता है, जैसे मुझको, हमसे, तुम्हारे, तुम पर। और सर्वनाम अगर दो विभक्ति चिन्ह आ जाते हैं तो एक को मिला के लिखते हैं और एक को अलग लिखते हैं, ठीक है। और सर्वनाम मान लो ही और तक आ जाता है तो हल ही को अलग लिखा जाता है, और उसके अलावा विभक्ति चिन्ह को भी अलग लिखा जाएगा, सबको अलग लिखा जाएगा। जैसे आप ही के लिए है, उन तक से। क्रियापद बंध संयुक्त क्रियाओं को अलग अलग लिखा जाना चाहिए, जैसे पढ़ता है, रहता होगा, ये दोनों संयुक्त क्रियाएं हैं तो उनको अलग देख ली होगी। अव्यय जो होते हैं ही, तो, तक, सात भर, श्री, जीव आदि अव्यय हमेशा अलग लिखना होता है, जैसे अब से, यहाँ पर, इस तरह से। ये हमारे जो मैंने अभी बताया ये हमारे वाक्य को शुद्ध कर।